दो दिन पहले भारतीय जनता पार्टी के मेंढर से एक वर्कर ने एक बयान दिया जिसमें हम कहें कि बहुत सारे कंट्रोवर्सीज पैदा हुई, जिसमें उनका कहना था कि लो अगर लोग भारतीय जनता पार्टी को वोट नहीं देंगे, उनकी जो पाँव तले ज़मीन खींच ली जाएगी और उन्नीस सौ सैंतालीस जैसे हालात जो हैं वो पैदा हो जाएंगे। तो इस पर सवाल बनता है कि क्या, क्यों हर बार इलेक्शन के दौर में ही भारतीय जनता पार्टी की जानिब से इस तरह के बयानात आते हैं कि लोगों में एक नफ़रत जैसा माहौल जो है वो पैदा किया जाता है। हालांकि हम कहें कि भारतीय जनता पार्टी ने इस बात का नोटिस लिया, उन्हें एक्सपेल भी किया, लेकिन फिर भी क्यों हर बार यही सुनने को मिलता है, हर बार मज़हब की राजनीति भारतीय जनता पार्टी करती है?
देखिए, मैंने वो वीडियो नहीं देखी कि जिसमें आप आप कह रहे हैं कि उन्होंने इस तरीके के अल्फाज जो है वो इस्तेमाल किए हैं, लेकिन मेरा कहना है कि हर व्यक्ति एक अपनी पर्सनल कैपेसिटी में क्या बोलता है, it doesn't represent political party at large. तो उन्होंने अपनी पर्सनल कैपेसिटी में क्या कहा है मैंने सुना नहीं है, और जिस तरीके से आप कह रहे हैं अगर ऐसा उन्होंने कहा है तो ठीक बात है, आपने साथ में ही ये भी कह दिया कि भारतीय जनता पार्टी ने उनको छः साल के लिए पार्टी से एक्सपेल किया है, तो आप और क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं? Bharatiya Janata Party is one of the most disciplined institutions. और यहाँ पर इस तरीके के देखिए बीजेपी बीजेपी
लेकिन देखते हैं कि सियासी जमातें कितनी भी हों वो इस तरीके से बयान देने से हमेशा जो है वो गुरेज करती हैं, लेकिन भारतीय जनता पार्टी के जितने भी हम अगर नुमाइंदे देखें या वर्कर्स देखें, उनकी जानिब से कोई ना कोई इस तरीके का बयान जो है सामने आ जाता है।
कल परसों देखिए, कल परसों आपने फारूक अब्दुल्ला का बयान सुना जिन्होंने कहा कि गुज्जर बकरवाल दो रुपए में बिकने वाले लोग हैं। कल परसों आपने किसी और आदमी का बयान सुना। इस तरीके को जो बयान होते हैं, Farooq Abdullah represents National Conference, but that particular person doesn't represent के वो पार्टी का पार्टी का पार्टी का बयान है।
नहीं, ये बड़ा बयान था ना, उन्नीस सौ सैंतालीस के, उन्नीस सौ सैंतालीस के हालात क्या थे, उन्नीस सौ सैंतालीस के हालात क्या थे वो सब जानते हैं, लेकिन उसके
देखिए, मैंने सुना नहीं, लेकिन उन्होंने किस कैपेसिटी में कहा, अगर उन्होंने कहा है तो उन्नीस सौ सैंतालीस में देश का बंटवारा हुआ, जिस बंटवारे के बाद Jammu Kashmir ने ख़ास तौर पर रजौरी पुंछ ने एक बहुत बड़ी उसकी कीमत उनको चुकानी पड़ी।
हाँ।
हम उर्दू का वर्ड गदर यूज़ करते हैं, यहाँ पर गदर हुआ, लोगों ने अपने परिवार खोए और the lines of partition was drawn with the blood of our people.
हम्म। हम्म।
और उस दिन को पार्टीशन हॉरर्स डे कर कर लोगों को याद करने का काम अगर किसी ने किया तो बीजेपी ने किया है।
हम्म।
आज तक जिस दिन को कभी सोचा ही नहीं किसी ने, उस दिन को भी लोगों के बीच में लाने का काम बीजेपी ने किया है। पार्टीशन हॉरर्स रिमेम्बरेंस डे करके बीजेपी ने उस दिन को मनाने का काम किया कि उन दो दिन हम उन लोगों को याद करें जिन्होंने अपने जानों की कुर्बानी दे दी इस देश के लिए।
हम्म।
और कभी भी किसी देश में डिवीजन होती है वहाँ पे इस तरीके के सोशल माहौल बनते हैं।
आज आपने देखा कि जिन लोगों को उस समय बेइंसाफ़ी हुई थी ना, उनको पीओजेके के रिफ्यूजियों को बीजेपी ने इंसाफ दिया। बीजेपी के लिए हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई सभी के लिए बराबर है।
हम्म।
हाँ, कोई आदमी अपनी पर्सनल कैपेसिटी में क्या बयान दे रहा है और उसमें
लेकिन ये तो भारतीय जनता पार्टी की अपोजिशन कहती है कि आइडियोलॉजी को जो है सामने लाता है कि किस तरीके से अब आने वाले वक्त में माइनॉरिटी को खतरा है।
भारतीय जनता पार्टी समृद्ध भारत की बात करती है। भारतीय जनता पार्टी सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास और सबके प्रयास की बात करती है। भारतीय जनता पार्टी जो है वो प्लूरलिस्टिक इंडिया की बात करती है। भारतीय जनता पार्टी के भारत में हर व्यक्ति को बराबर का हक है रहने का, जो हमारे संविधान में लिखा है। और मोदी जी ने कहा है कि ये जो संविधान है ये हमारे लिए बाइबल, गीता और कुरान है, और कोई अगर बाबा साहेब खुद भी होते तो इस संविधान को चेंज नहीं कर पाते, ये मोदी साहब ने कहा है। तो मुझे बताइए कि किसी की और और बीजेपी की बीजेपी की बीजेपी की करनी और कथनी में किसी तरीके का फर्क नहीं है।
तो इसी पर भारतीय जनता पार्टी के लोग कहते हैं कि हम पावर में आएंगे और नहीं, इसी तरीके से
एक बार ओवैसी के भाई ने कह दिया कि भैया 25 करोड़ लोगों को एक बार पता नहीं क्या खोल दो, हम बता देंगे क्या होता है। ऐसी बात नहीं, ये कुछ फितनाबाज लोग होते, सुनिए मेरी बात, कुछ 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 फितनेबाज
हाँ, तो भारतीय जनता भारतीय जनता पार्टी के ही लोग हैं जो कहते हैं कि हम पावर में आने के बाद कॉन्स्टिट्यूशन को बदल देंगे।
कौन कहता है, किसने कहा मुझे बताइए, मुझे एक आदमी बताइए जिसने कहा कॉन्स्टिट्यूशन को बदल देंगे। कोई कॉन्स्टिट्यूशन को बदले, हाँ अमेंडमेंट का प्रोसीजर है कॉन्स्टिट्यूशन में। आर्टिकल 368 जब आप कॉन्स्टिट्यूशन में
तो अमेंडमेंट और बदलना ये दोनों चीजें अलग है ना।
कॉन्स्टिट्यूशनल, देखिए कोई भी आप नया कानून लाते हैं उसमें कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट करके लाना पड़ता है।
तो हम्म।
दुनिया में जब आप देखते हैं कि बदलते हुए समय के साथ कानूनों का बदलना बड़ा आवश्यक हो जाता है।
हम्म।
अ, कुछ समय पहले जब इंटरनेट नहीं था तो तब साइबर क्राइम और साइबर सिक्योरिटी के नाम की चीज़ें हमने नहीं सुनी थी।
हम्म।
जब इंटरनेट का रेवोल्यूशन आया तो साइबर क्राइम, साइबर सिक्योरिटी, आपको साइबर पुलिस देखने को मिली। तो जब वो हमने लॉ को इनेक्ट करना है तो कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट करनी पड़ेगी। वो कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट करने का प्रोसीजर होता है। जो ये कहते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशन को चेंज कर देंगे, मोदी साहब ने खुद कह दिया कि कॉन्स्टिट्यूशन को अगर बाबा साहब खुद भी होते तो नहीं चेंज करने पाते। इससे बड़ी स्टेटमेंट आपको क्या चाहिए? देश का प्रधानमंत्री खुद कह रहा है। और कोई आदमी अपनी पर्सनल कैपेसिटी में क्या बयान देता है वो कभी भी पार्टी को रिप्रेजेंट नहीं करता। और अगर किसी आदमी ने दिया है तो पार्टी ने इमीडिएटली अगर किसी को एक्सपेल किया, इससे बड़े आपको डिसिप्लिन की क्या एग्जाम्पल चाहिए? Bharatiya Janata party most discipline institution है और भारतीय जनता पार्टी जो है वो सबके साथ और सबके विकास के एजेंडे में बिलीव करती है। आज मकान मिल रहा है, आज गरीबों को राशन फ्री मिल रहा है, वो सभी को मिल रहा है, वो किसी स्पेसिफिक कम्युनिटी को नहीं मिल रहा। जबकि कांग्रेस, नेशनल कॉन्फ्रेंस, इन्होंने हमेशा Jammu Kashmir के लोगों को बांटने का काम किया है। बीजेपी ने उस दीवार को ख़त्म कर कर जोड़ने का काम किया है। और बीजेपी के लिए हिंदू, मुसलमान, सिख, ईसाई, पारसी, जैन, भारत में जो एथिस्ट लोग भी रहते हैं वो सभी एक बराबरी के प्रिज्म से भारतीय जनता पार्टी देखती है। और Jammu Kashmir और भारत और इस देश के अंदर हर व्यक्ति का बराबर का अधिकार है और इक्वलिटी फॉर इक्वल्स जो आर्टिकल 14 कहता है उस पर भारतीय जनता पार्टी बिलीव करती है।